चलिए बात करते हैं उस नारे की जो इस समय चर्चा का विश्य है बना हुआ एक तरफ तो बटेंगे तो कटेंगे लेकिन दूसरी तरफ पियम नरेंदर मोधिका एक है तो सेफ है जिसके सपोर्ट में अब संत समाज भी आ चुका है सनातन धर्म से जोड़े लोगों को वोट क करने की अपील की गई है और हिंदू धर्म के समर्थकों को वोट ने ये कहा गया है मौलाना चाहते हैं राश्रवेदो विरोधी ताकते जीतें वोट जिहाद का मुद्दा गर्माता जा रहा है और एक है तो सेफ है के सपोर्ट में अब संत समाज आ चुका है उन्होंने सना सनातन धर्म से जोड़े लोगों को ही वोट करने की अपील की है और उन्होंने ये भी कहा है कि हिंदू धर्म के समर्थक को ही वोट ने उनका मानना है कि मौलाना चाहते है कि राश्रवेदो विरोधी ताकते जीतें इससे पहले हमने देखा कि जहाँ अभी तक उलिमाओ की और से और नौमानी की ओर से यही का गया था कि एमबे को ही वोट दिया जाए लेकिन अब एक है तो सेफ है कि समर्थन में संसमा जा गया है और सनातन के सपोर्ट में वोट करने की बात कही गई है हमारे हम बिल्कुल बोट जहाद होना चाहिए अगर बोट जहाद होगा तभी सब हिंडू एक होंगे कारण क्या है कि हिंडूों को सिल्फ बोट देना है और जाती भी बट पर दें यह नहीं सनातन में होकर के दें तो यह जादा अच्छा रहेगा क्योंकि जैसे मुसलमान जल्फ के एक होगार कर करकला है है झार्फ भीक老師 कार अपनी समझ से किसी नेता के कहने से नहीं अपने भारत के कल्यार को देखते हुई है और अपनी एक जिम्मेदारी को समझते हुए बोट जिहाद होना चाहिए और इसमें जितने सादु सन्यासी है वो अपने सिश्यों को समझाएंगे घर-घर अलग जगाएंगे हम लोग और इसको बोलेंगे कि नहीं हमारा बोट देना अधिकार भी है और हमें बोट देने की एक चेतना भी होनी चाहिए इसलिए बोट जहाँ जरूरी है चले चुनों में जिस प्रकार से बोट जहाँ चलाया दारा है मुसलिम ओलामा कटरपंथियों मुलों के द्वारा जिस प्रकार से वहाँ के जंता को भरगलाने का प्रयास कोदारा है और बोट जहाँ के माध्यम से कहा जार आवड़ absay को फॉट करना धर्मगुरूं का क्योंकि जिस प्रकार्शे वहां पर मुल्ले मौल्मी मदर्शा लगातारिय प्रयास कर रही है कि हिंदुत वादी विचारधारा के लोग चुनाव ना जीतें राष्ट विरोधी चुनाव जीतें इसके नाते हिंदु धर्मगुरूं को आगे आना पड आए कि सनातनी का ही चुनाव करें